सोनभद्र जा रही प्रियंका गांधी वाड्रा को पुलिस ने रोका। प्रियंका को चुनार गेस्ट हाउस लाया गया। इलाके में धारा एक लागू। सोनभद्र नरसंहार पर बोले सीएम योगी, कहा दोषियों के खिलाफ होगी सख्त कार्रवाई। सोनभद्र विवाद के लिए कांग्रेस को ठहराया गया जिम्मेदार। भाई पर आयकर विभाग की कार्रवाई से भड़की मायावती, बीजेपी पर लगाए आरोप, कहा सरकार सभी की जांच कराए। आईएमए पोंजी चीटफंड केस के मुख्य आरोपी मंसूर खान गिरफ्तार। मंसूर खान पर करोड़ों की धोखाधड़ी का आरोप। भूमाफिया में नाम दर्ज होने के बाद सपा सांसद आजम खां पर कसा गया शिकंजा। जमीन हथियाने के 10 नए केस दर्ज, एसआईटी नमस्कार, आप देख रहे हैं indiawatch और ग्राउंड जीरो रिपोर्ट के साथ मैं दीप्ति द्विवेदी। लखनऊ में आर्य प्रतिनिधि सभा के आर्य समाज गणेशगंज के मंत्री मनमोहन तिवारी को बाहर का रास्ता दिखाया गया है। धार्मिक और सामाजिक क्षेत्र में साल अठारह से काम कर रही आर्य प्रतिनिधि सभा राजधानी के ऐशबाग इलाके में दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज और मोती नगर में बालिका विद्यालय इंटर कॉलेज सरीखे आला शैक्षिक संस्था चला रही है। के कार्यकर्ताओं के सामने ये लाया गया कि प्रबंधक के तौर पर मनमोहन तिवारी शैक्षिक संस्थाओं की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचा रहे थे, जिसके बाद अंदरूनी तौर पर विस्तृत जांच के बाद इन आरोपों को सही पाया गया है और आखिरकार संस्था के प्रधान डॉक्टर धीरज सिंह ने मनमोहन तिवारी को बाहर का रास्ता दिखा दिया है, जिसके बाद अभिषेक तिवारी को संस्था का नया प्रशासक नियुक्त किया गया है। तो इससे पहले भी indiawatch ने इस खबर को प्रमुखता से आपको दिखाया था और एक बार फिर अब जब ये मामला पूरी तरह से स्पष्ट हो गया है तब भी आप तक ये खबर पहुंचाई जा रही है indiawatch के द्वारा कि अब मनमोहन तिवारी को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है और उनके जगह अभिषेक को, इस अभिषेक तिवारी को जगह दी गई है। तो डीएवी कॉलेज का प्रबंधन बदल गया है और अभिषेक तिवारी को डीएवी कॉलेज का प्रबंधन बनाया गया है। आपको बता दें कि लखनऊ में आर्य प्रतिनिधि सभा ने आर्य समाज गणेशगंज के मंत्री मनमोहन तिवारी को बाहर का ये रास्ता दिखाया है। धार्मिक और सामाजिक क्षेत्र में साल अठारह से काम कर रही आर्य प्रतिनिधि सभा राजधानी के ऐशबाग इलाके में दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज और मोती नगर में बालिका विद्यालय इंटर कॉलेज सरीखियाला शैक्षिक संस्था चला रही है, जहां प्रतिनिधि सभा के कार्यकर्ताओं के सामने ये लाया गया कि प्रबंधक के तौर पर मनमोहन तिवारी शैक्षिक संस्थाओं की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचा रहे थे, जिसके बाद अंदरूनी तौर पर विस्तृत जांच के बाद इन आरोपों को सही पाया गया और आखिरकार संस्था के प्रधान डॉक्टर धीरज सिंह ने मनमोहन तिवारी को बाहर का रास्ता दिखाया गया। इससे पहले भी आपको indiawatch ने इस खबर को प्रमुखता से बताया था।
और ऐसे में जब इसकी अंदरूनी विस्तृत विस्तृत जांच की गई तो इसमें यह सही पाया गया है कि मनमोहन तिवारी सही तरीके से काम नहीं कर रहे थे और अब आखिरकार संस्था के प्रधान डॉक्टर धीरज सिंह ने मनमोहन तिवारी को बाहर का रास्ता दिखा दिया है और उनके जगह अभिषेक तिवारी को नियुक्त किया गया है। तो अब खबर उत्तर प्रदेश के सोनभद्र नरसंहार से, नरसंहार का मामला है, जहां पर 10 लोगों की मौत के बाद सीएम योगी आदित्यनाथ ने इस घटना पर गहरा दुख जताया है, जहां उन्होंने इस घटना को दुर्भाग्यपूर्ण बताया है। वहीं उन्होंने दो टूक कहा है कि दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। साथ ही सीएम योगी ने सीधे सीधे इस घटना के लिए कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराया है और कहा है कि इस घटना की नींव जो है वो उन्नीस सौ पचपन में ही पड़ गई थी जब कांग्रेस की सरकार थी। तो सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि घटना की कार्रवाई के लिए तुरंत निर्देश दिए गए हैं और दो सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया है, जिन्होंने घटना के 24 घंटे के अंदर रिपोर्ट सौंप दी है। तो ऐसे में अब सीएम योगी आदित्यनाथ दुख जताते हुए सख्त कार्रवाई की बात कर रहे हैं और आपको बता दें कि सोनभद्र नरसंहार में 10 लोगों की हत्या हुई है। ऐसे में सीएम योगी आदित्यनाथ ने दुख भी जताया, साथ ही पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने की बात कही है और कांग्रेस को भी आड़े हाथ लिया है। उन्होंने कहा कि 1955 में ही इस घटना की नींव पड़ गई थी जब कांग्रेस की सरकार थी। तो ऐसे में अब सख्त कार्रवाई होगी और 24 घंटे के अंदर रिपोर्ट सौंप दी है, ऐसा योगी आदित्यनाथ ने कहा। और सीएम योगी आदित्यनाथ जिस तरह से एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं, दुख व्यक्त कर रहे हैं, इससे साफ ये लग रहा है कि अब जो है दोषियों की खैर नहीं है। और सीएम योगी आदित्यनाथ ने यह भी कहा है कि पीड़ित परिवार को वो इंसाफ दिलाएंगे और जो भी आरोपी हैं उनको, उन पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। तो अब खबर बिहार से है, जहां बिहार के सारण से भीड़ तंत्र की गुंडागर्दी की खबर है, जहां सारण जिले के बनियापुर इलाके में भीड़ ने तीन लोगों को पशु चोरी के आरोप में पीट पीट कर मार डाला। वहीं घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने मृतकों के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मामले में पुलिस की जांच जारी है। तो आपको बता दें कि इससे पहले मध्य प्रदेश के नीमच में भी भीड़ ने बकरा चोरी के आरोप में तीन लोगों की बेरहमी से पिटाई कर दी थी। जानकारी के मुताबिक स्थानीय लोगों ने पशु चोरी के संदेह मात्र पर सुबह तीन लोगों की पीट पीट कर हत्या कर दी। साथ ही बताया गया है कि स्थानीय लोगों को पशु होने की सूचना मिली। इसके बाद उन्होंने मामले में बिना कोई पुख्ता जानकारी जुटाए इन लोगों को बेरहमी से पीटना शुरू कर दिया, जिससे उनकी मौत हो गई है। तो ऐसे में परिवार में मातम का माहौल है और प्रशासन जो है जांच में जुटा हुआ है। तो ऐसे में देखना यह है क्योंकि तीन तीन लोगों की मौत का मामला है, बिहार के छपरा में ये मॉब लिंचिंग हुई है। स्थानीय लोगों को पशु होने की सूचना मिली थी, इसके बाद उन्होंने मामले में बिना कोई पुख्ता जानकारी जुटाए ही इन लोगों को बेरहमी से पीटना शुरू कर दिया, जिससे इन तीन लोगों की मौत हुई है। और ऐसे में मौत की वजह से परिवार में मातम पसरा हुआ है। साथ ही बिहार में जो है पूरे बिहार में माहौल काफी गंभीर है। आई मॉनिटरी एडवाइजर आईएमए पोंजी घोटाला मामले में आईएमए के संस्थापक मंसूर खान को दिल्ली एयरपोर्ट से ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है, जहां आगे की पूछताछ के लिए उसे दिल्ली के स्थित ईडी कार्यालय ले जाया गया है। वहीं ईडी उसे हिरासत में लेकर अब पूछताछ में जुटी हुई है। और आपको बता दें कि पोंजी स्कीम एक तरह की धोखाधड़ी है, जिसमें निवेशकों को लुभाने के लिए नए निवेशकों के लिए लिए गए पैसे पुराने निवेशकों को लाभ के तौर पर दे दिया जाता है। तो मंसूर खान पर इस्लामिक बैंक के नाम पर हजारों लोगों से धोखाधड़ी करने का आरोप है और इससे पहले मंसूर खान ने एक वीडियो जारी कर भारत लौटने की बात कही थी। तो मंसूर खान ने कहा था कि मैं अगले 24 घंटे में भारत लौटूंगा, मुझे भारतीय न्यायपालिका पर पूरा भरोसा है। साथ ही उसने उस वीडियो में यह भी कहा था कि भारत छोड़ना उसकी सबसे बड़ी गलती थी, लेकिन हालात ऐसे बन गए थे कि देश छोड़कर जाना पड़ा। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप नवंबर और जनवरी के शुरुआती हफ्तों में भारत की यात्रा कर सकते हैं, जहां उनकी इस यात्रा के लिए अमेरिकी और भारत के अधिकारियों के बीच बातचीत जारी है। वहीं जल्द ही उनकी यात्रा की आधिकारिक घोषणा की जा सकती है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ट्रंप की इस यात्रा के दौरान व्यापार और रक्षा क्षेत्र में दोनों देशों के बीच चल रहे गतिरोध पर चर्चा हो सकती है। और आपको बता दें कि ट्रंप की यात्रा से संबंधित चर्चा अभी प्रारंभिक चरण पर है और इससे पहले वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल अमेरिका की यात्रा पर जाएंगे। साथ ही ट्रंप की इस यात्रा के संकेत अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने भी दिया है। तो मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि जल्द ही राष्ट्रपति ट्रंप और प्रधानमंत्री मोदी एक बैठक करेंगे, जिसमें व्यापार और रक्षा के क्षेत्र के विवादित मुद्दों को हल करने का प्रयास किया जाएगा। तो तारीख अभी तय नहीं हो पाई है, लेकिन बातचीत जारी है। ऐसे में अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भारत यात्रा पर आ सकते हैं नवंबर या जनवरी के महीने में। यहाँ वक्त एक छोटे से ब्रेक का, फौरन हाजिर होंगे, आप देखते रहिए India Watch.
तो बात करेंगे बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती ने भाई और पार्टी उपाध्यक्ष आनंद कुमार पर आयकर विभाग की छापेमारी को राजनीति से प्रेरित कार्रवाई करार दिया है। मायावती ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर केंद्र की मोदी सरकार पर सरकारी मशीनरी के दुरुपयोग का आरोप लगाया है और बीजेपी पर सीधे तौर पर हमला करते हुए मायावती ने कहा कि बीजेपी को वंचितों और शोषित को आगे बढ़ने से तकलीफ होती है। बीजेपी को अपनी अपनी ओर झांक कर देखना चाहिए। चुनाव के दौरान 2000 करोड़ से ज्यादा बीजेपी के खाते में आए, लेकिन इसका अब तक खुलासा नहीं हुआ। इसकी भी जांच होनी चाहिए। और आपको बता दें कि आयकर विभाग ने मायावती के भाई के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए 400 करोड़ रुपए के बेनामी संपत्ति को जब्त कर लिया है। एक प्लॉट था जो कि दिल्ली से सटे नोएडा में है, 400 करोड़ रुपए का है वो, और वो बेनामी संपत्ति है जिसे कल आयकर विभाग ने जब्त कर लिया। उसके बाद से सियासत लगातार जारी है। मायावती ने आज सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बीजेपी सरकार पर हमला बोला। उन्होंने उन्होंने सीधे तौर पे कहा कि बीजेपी जो है वो वंचितों को आगे बढ़ते हुए देख नहीं सकती है और बीजेपी ईमानदारी से काम नहीं करती है। बीजेपी सरकार में इस तरह से भ्रष्टाचार हो रहा है, तो उन्होंने हर मुद्दे को उठाया और अब बीजेपी पर हमला करने की कोशिश की। यूपी के मदरसों में पढ़ने वाले बच्चे एन एनसीईआरटी की किताबें पढ़ेंगे, जहां उत्तर प्रदेश सरकार राज्य के मदरसा छात्रों के लिए नई सौगात लेकर आई है। वहीं अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री लक्ष्मी नारायण चौधरी ने बताया कि अब मदरसा में पढ़ने वाले छात्रों को एनसीईआरटी की मुफ्त किताबें मुहैया कराई जाएंगी और इसके साथ ही मदरसों में एनसीईआरटी की जो बुक है वो चलाई जाएगी। एनसीसी और स्काउट गाइड प्रशिक्षण शिविर शुरू किए जाएंगे। और आपको बता दें कि सरकार का मकसद बच्चों के भविष्य को संवारना है ताकि उनका कल बेहतर हो सके। साथ ही मदरसों में अब अरबी और उर्दू के अलावा अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, हिंदी और अन्य विषयों को भी पढ़ाया जाएगा। तो मदरसों में अब बच्चे पढ़ेंगे एनसीईआरटी की किताबें और साथ ही उनके भविष्य को बेहतर बनाने के लिए एक अच्छा और सराहनीय कदम माना जा रहा है। देश का एक बड़ा हिस्सा लगातार पानी की किल्लत से जूझ रहा है। इसे देखते हुए यूपी सरकार ने पानी बचाने के लिए एक अनोखा फैसला लिया है, जहां उत्तर प्रदेश विधानसभा में अब विधायकों को पीने के लिए आधा ग्लास पानी ही मिलेगा। वहीं दोबारा मांग पर ही उन्हें पानी मिलेगा ताकि ये ऐसा हो सके कि पानी बचाया जा सके। और आपको बता दें कि प्रमुख सचिव प्रदीप दुबे ने एक जारी आदेश में कहा कि जल संरक्षण के उद्देश्य से माननीय अध्यक्ष विधानसभा द्वारा ये निर्देश दिए गए हैं कि विधानसभा परिसर में प्रारंभ में आधा गिलास पानी दिया जाएगा। साथ ही बहुत बार ये देखा गया है कि पूरे भरे हुए गिलास पानी का उपयोग नहीं किया जाता है और आवश्यकता होने पर फिर से पानी दिया जा सकता है। तो साथ ही आदेश में ये भी कहा गया है कि विधानसभा परिसर और सचिवालय के सभी अनुभागों में प्रारंभ में आधा गिलास पानी ही दिया जाए। विधानसभा के सभी अधिकारियों और कर्मचारियों से ये अपेक्षा की जाती है कि वो इस व्यवस्था का तत्काल प्रभाव से अनुपालन सुनिश्चित करेंगे। अब खबर बाराबंकी से है, जहाँ लगातार हो रही गोवंशों की मौतों को लेकर सरकार ने प्रशासन को कड़े निर्देश दिए हैं, जिसके चलते डीएम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर गोवंशों की मौतों की रोकथाम के लिए लोगों से मदद की गुहार लगाई है। साथ ही डीएम ने लोगों से सहयोग के लिए खाते में कुछ न कुछ जमा करने की मांग की है और इस दौरान डीएम ने बताया कि पशुओं के चारे के लिए सरकार से एक दशमलव पांच करोड़ मिला है, जिसमें से नब्बे लाख रुपए भूसे चारे पर खर्च हो चुके हैं और अभी भी धन की समस्या बनी हुई है। वहीं बाराबंकी के लोनी कटरा में विवाहिता के साथ गैंगरेप का मामला सामने आया है। आपको बता दें कि शौच के लिए गई बालिका को पकड़कर जान से मारने की धमकी दी गई और विवाहिता को धमका धमकाते हुए दरिंदों ने दुष्कर्म किया। जहाँ घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस ने पीड़ित महिला को सीएचसी में भर्ती कराया, जिसके बाद विवाहिता के साथ गैंगरेप होने की आशंका के चलते पुलिस मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद ही कार्रवाई करने की बात कह रही है। वहीं मामले की जांच कर पुलिस की टीम आरोपियों की तलाश में जुट गई है। तो मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद ही कुछ कार्रवाई हो पाएगी। फिलहाल मामला दर्ज कर लिया गया है और आगे कार्रवाई रिपोर्ट आने के बाद होगी। पिछले कई दिनों से नेपाल के पहाड़ों पर हो रही बारिश के पानी ने बहराइच की सरयू नदी का जलस्तर काफी बढ़ा दिया है, जिसके चलते सरयू के किनारे बसे लगभग एक दर्जन गाँव जलमग्न हो गए हैं और लगभग पचास हजार लोग प्रभावित हुए हैं। साथ ही इन गांवों के संपर्क मार्ग भी टूट गए हैं। वहीं प्रशासन अभी भी सो रहा है। आपको बता दें कि जिले के कई गांवों में बाढ़ जैसे हालात हैं, लेकिन प्रशासन इसे बाढ़ नहीं मान रहा। वहीं बाढ़ के पानी से घिरे गांवों के हालात बदतर होते जा रहे हैं। एक ग्रामीण ने बताया कि सरयू नदी के पानी से कई गाँव घिर गए हैं और जिला प्रशासन की तरफ से अभी तक कोई मदद नहीं मिली है। केवल एक नाव दी गई है, जिससे सभी ग्रामीण गाँव तक पहुँच जाते हैं।
तो प्रशासन अब भी गहरी नींद में सो रहा है। वहां पर कई गांव जलमग्न हो उठे हैं, पानी की वजह से पूरा हाहाकार मचा हुआ है। जिस तरह से वहां पर बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं, लेकिन प्रशासन अभी भी ध्यान नहीं दे रहा। ग्रेटर नोएडा के इकोटेक थर्ड थाना क्षेत्र में बाइक टकरा जाने से नाराज दो सिपाहियों ने एक युवक की जमकर पिटाई कर दी। इस दौरान मौके पर मौजूद लोगों ने सिपाहियों की मारपीट का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया और वीडियो में दोनों सिपाही एक लड़के को बुरी तरह से पीटते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं वायरल वीडियो देखकर हरकत में आई पुलिस ने दोनों सिपाहियों के खिलाफ इकोटेक थाने में मुकदमा दर्ज किया है। तो पुलिस के मुताबिक इन दोनों सिपाहियों की पहचान हो गई है। ये दोनों नोएडा के सेक्टर 146 मेट्रो स्टेशन पर तैनात हैं। तो ये जो वीडियो आप देख रहे हैं सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। इसमें दो सिपाही हैं जो एक युवक को पीट रहे हैं। हालांकि इसके खिलाफ एक्शन भी लिया जा चुका है। तो ये जो सिपाही हैं वो सेक्टर 146 मेट्रो स्टेशन पे तैनात थे और ऐसे में उनके खिलाफ अब कार्रवाई भी हो चुकी है। अभी के लिए इतना ही। बाकी देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए indiawatch. नमस्कार।